TV serial radha krishna की कहानी के आज रात के एपिसोड में आप देखेंगे कि शेषनाग माता पार्वती को उनके कुंडल वापस कर देते हैं और क्षमा मांग कर वहां से चले जाते हैं। दूसरी ओर राधा आएंगे समुद्र तट पर, जहां पर श्री कृष्ण और माता पार्वती एक दूसरे से बात कर रहे होते हैं और राधा जैसे ही माता पार्वती को देखती हैं वो उन्हें आकर के प्रणाम करती हैं और कहती हैं कि साक्षात देवी पार्वती आज पृथ्वी पर प्रकट हुई हैं तो मेरे कृष्ण की सहायता करने के लिए। पार्वती कहती हैं कि नहीं दादा, ये सब तो प्रेम के कारण हुआ है और तुम्हारे आवाहन के कारण भी हुआ है, क्योंकि प्रेम से बड़ी कोई शक्ति है ही नहीं। और कुछ बातें करके पार्वती माता वहाँ से चली जाती हैं। तब radha krishna के पास जाएंगे और कहेंगे कि मैं तुम्हें अपना कर्तव्य रोकने से नहीं रोक सकती, तुम अपना कर्तव्य, अपना वचन पूर्ण करो, लेकिन मैं जानती हूँ कि तुमको बहुत भूख लग जाती है, इसलिए मैं तुम्हारे लिए खीर लेकर आई हूँ। इसे तुम अपने पास रखो और जब भूख लगेगी तब तुम ये खीर ग्रहण कर लेना। श्री कृष्ण राधा की ये मासूमियत देखकर बहुत प्रसन्न होते हैं और उनके हाथों खीर लेते हैं और वो लेकर के वो पाताल लोक में प्रवेश करने के लिए चले जाते हैं। वहाँ पे आप देखेंगे कि कैसे माहौल में जैसे ही श्री कृष्ण अंदर प्रवेश करते हैं पाताल के, वो देख कर के सोचते हैं कि क्या बात है। अतल लोक में सबसे पहले श्री कृष्ण कदम रखते हैं और अतल लोक का सारा हुलिया देख कर के श्री कृष्ण कहते हैं कि राजा बलि यहाँ का जो भी राजा है वो बहुत ही उत्तम है, जो चौंसठ कलाओं का स्वामी है। और बहुत ही ज़्यादा हैरान हो जाते हैं श्री कृष्ण, क्योंकि वहाँ पर अतल में सब कुछ इतना सुंदर होता है। और कृष्ण अपने आप से बात करते हुए कहते हैं कि क्या ये लोग अतल है, यहाँ तो इतने सुंदर सुंदर पुष्प हैं, ऐसा सुंदर महल है, ऐसा तो इंद्रलोक में भी नहीं है, ये सब इंद्रलोक से भी अधिक सुंदर है। हो सकता है ये बलि का राज्य है, इसलिए सब कुछ बलपूर्वक छल से बनाया गया हो, तभी ये इतना सुंदर लग रहा है, क्योंकि चौंसठ माया का स्वामी होने के साथ साथ वो काफ़ी समझदार भी है। ये सब देखकर शुक्राचार्य बहुत ही खुश हो जाते हैं और वो सभी को बताते हैं कि हे सभी असुर, कृष्ण पाताल लोक में प्रवेश कर चुका है। मैं सांब, बलि और शेष नाग रूपी बलराम को पाताल में ले जा रहा हूँ, जो है वितल, जो कि पाताल का सबसे गहन एरिया है। मैं वहाँ पर इन सबको लेके जा रहा हूँ और जब तक तुम कृष्ण का सामना करो। कृष्ण आप देखेंगे कि माया में आते ही फंस जाते हैं और वो जहाँ से अपनी यात्रा शुरू करते हैं वो बार-बार उसी स्थान पर आ जाते हैं। और सांब ये देखकर बहुत खुश होता है। वो कहता है कि गुरुदेव, अब तो मैं आपको मान गया हूँ। पृथ्वी का सबसे शक्तिशाली व्यक्ति पाताल लोक में एक समान हो गया है। कैसे कृष्ण जहाँ से चल रहे हैं वहीं वापस आ जा रहे हैं। इससे ये मुझे प्राप्त समझ हो गया है कि कृष्ण की शक्तियाँ पाताल में नहीं चलने वाली।
दूसरी तरफ आप देखेंगे कि श्री कृष्ण का एक एक करके ढेर सारे असुरों से पाला पड़ता है और वो सबको उपदेश देते हैं और समझाते हैं कि बुरी चीज़ें छोड़ देनी चाहिए और वगैरह वगैरह। और ये कहने के अंत में वो बहुत ही प्यार भरे अंदाज में मुस्कुराते भी हैं। कृष्ण की ये मुस्कान देखकर गुरु शुक्राचार्य को बहुत चिढ़ होती है और वो सांब से कहते हैं कि मुझे इस कृष्ण की मुस्कान से सबसे ज़्यादा नफरत है, क्योंकि पृथ्वी पर इसको देखकर सब मोहित हो जाते हैं। मुझे इसकी कुटिलता पता है, पाताल में इसकी कोई शक्तियां काम नहीं कर रही, इसीलिए ये इस तरीके के उपदेश का बहाना बना करके अपनी शक्तियों की प्रबलता छुपाना चाह रहा है। लेकिन यहाँ पर कृष्ण का कुछ भी माया या उसकी कुछ भी कुटिलता नहीं चलने वाली, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ असुरों का राज चलता है। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि असुर बल से यहाँ पर श्री कृष्ण की मुलाकात होती है और श्री कृष्ण उसे समझाने की कोशिश करते हैं। तभी असुर बल कहता है कि तुम पागल हो क्या, जो कह रहे हो कि सब कलाओं से बढ़कर प्रेम है। श्री कृष्ण उसे समझाते हैं और कहते हैं कि हाँ, सब कलाओं से बड़ा प्रेम है, तुम चौंसठ कलाओं से परिपूर्ण हो और मैं तुमसे भी ज़्यादा, लेकिन प्रेम सबसे बड़ा भाव है जिसके बिना कोई भी कला अधूरी है। लेकिन श्री कृष्ण की ये बात उस असुर को समझ नहीं आती और वो कहता है कि आज मैं अपनी सारी चौंसठ कलाओं को एक बार में ही प्रयोग करके तुम्हें ख़त्म कर दूंगा। श्री कृष्ण कहते हैं, वाह, तुम तो बहुत समझदार असुर हो जो मुझसे इस तरीके से लड़ रहे हो। वैसे ये सही भी है, तुम एक एक करके अपनी चौंसठ कलाओं से मुझे परास्त करोगे, उसमें समय लगेगा और अगर मैं सारा समय तुम्हारे ऊपर ही इस्तेमाल करूंगा तो मैं बाकी असुरों से समय पर नहीं लड़ पाऊंगा। इसीलिए तुम बहुत समझदार हो जो एक साथ अपनी सारी चौंसठ कलाओं का उपयोग करके मुझे पराजित करने का प्रयास कर रहे हो। तो ठीक है, मैं भी तुम्हारा खात्मा फिर एक बार में ही कर दूंगा, क्योंकि मुझे और असुरों से भी लड़ना है। ये कहकर के यहाँ पर श्री कृष्ण बांसुरी बजाने लगते हैं और तभी राधा जी जो समुद्र तट पर खड़े होकर श्री कृष्ण के बारे में सोच रही होती हैं, उनके हृदय से उनका एक अंश समुद्र में समाहित हो जाता है और श्री कृष्ण के पास चला जाता है। जैसे जैसे श्री कृष्ण बांसुरी बजाते हैं वैसे वैसे राधा का जो अंश रूपी राधा उपस्थित होती हैं पाताल में, वो उनकी बांसुरी के धुन पर नृत्य करने लगती हैं। और दूसरी तरफ आप देखेंगे कि वो असुर कृष्ण पर जैसे ही प्रहार करते हैं, राधा का अंश रूपी जो उनके इर्द गिर्द घूम रहा होता है वो चुटकी बजाते ही सारी प्रहार को नष्ट कर देती हैं। जैसे जैसे वो असुर श्री कृष्ण पर अपने अस्त्र शस्त्र से प्रहार करता है, वहाँ राधा सिर्फ उसे छूती हैं और वो अदृश्य हो जाता है।
लेकिन राधा वहाँ पर मौजूद नहीं है, श्री कृष्ण के अलावा कोई और नहीं देख सकता। सांब ये देखकर बहुत ही ज़्यादा चिंतित होता है। वो असुर गुरु से कहता है कि गुरुदेव, ये क्या हो रहा है? क्या आपके सारे असुर इस तरह के ही हैं? ये देखिए आप क्या हो रहा है। कृष्ण के ऊपर तो कोई भी प्रहार हो ही नहीं रहा है, सब कुछ गायब हो जा रहा है। तभी बल बहुत ही ज़्यादा थक जाता है लड़ते लड़ते और वो परास्त होने ही लगता है। तभी श्री कृष्ण कहते हैं कि मैं अभी भी कहता हूँ, समय है, प्रेम से बड़ा कुछ नहीं है और बल ये प्रेम की शक्ति है। यहाँ राधा को श्री कृष्ण कहते हैं कि राधा, अब तुम अपने हृदय में लौट जाओ और राधा उनकी बात मानकर वापस चली जाती हैं। मतलब जो उनका अंश रूप होता है वो ऊपर जो राधा खड़ी होती हैं तट पर, उसमें समाहित हो जाता है। वहाँ पर आप देखेंगे कि बल पूरा शक्तिहीन हो चुका होता है और उसका खेल यहीं खत्म हो जाता है और श्री कृष्ण उसे मृत्युदंड दे देते हैं। तभी आप देखेंगे कि गुरु शुक्राचार्य कहते हैं सांब से कि अब कृष्ण का सामना होगा वासुकी से और हटकेश्वर महाराज से, जो वितल रूप के निवासी हैं और यहाँ पर उन्हीं का बोलबाला रहता है। और जैसे ही श्री कृष्ण पहुँचते हैं वितल लोक में, वहाँ पर एक द्वार होता है जिसमें बहुत सारे सर्प होते हैं और वो उस द्वार की रक्षा कर रहे होते हैं। श्री कृष्ण उन सभी सर्पों को झुककर प्रणाम करते हैं और कहते हैं कि हे हटकेश्वर महाराज, मुझे अंदर आने की अनुमति दीजिए। और ये देखते ही सारे सांप अपने आप हट जाते हैं और दरवाज़ा भी खुल जाता है। वहाँ पर जैसे ही अंतर करेंगे श्री कृष्ण, ऊपर कैलाश में महादेव और गौरी माता आपस में बात कर रहे होंगे और कहेंगी गौरी माता कि हे प्रभु, आपका हटकेश्वर रूप तो बहुत ही ज़्यादा रौद्र है, ऐसे में कहीं कृष्ण को कुछ करना बैठें, क्योंकि कृष्ण की शक्तियाँ पहले से ही कम हैं पाताल में, ऐसे में कृष्ण की मुझे अत्यंत चिंता हो रही है। लेकिन श्री कृष्ण के बारे में महादेव काफ़ी ज़्यादा निश्चिंत हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि श्री कृष्ण हर एक स्थिति को काफ़ी अच्छे से संभाल सकते हैं। आगे का दृश्य दिखाया जाएगा जहाँ पर श्री कृष्ण हटकेश्वर महाराज जहाँ पर होते हैं वहाँ पर एंट्री करते हैं और वहाँ पर ढेर सारे सर्प होते हैं जो उन पर विष फेंकते हैं, लेकिन श्री कृष्ण पर किसी का भी कुछ असर नहीं होता। फिर फाइनली श्री कृष्ण की मुलाकात होती है वासुकी से, और जो शेषनाग के बड़े भाई हैं और वही वासुकी जो महादेव के गले में बैठे होते हैं। यहाँ पर वासुकी से श्री कृष्ण की बातचीत होती है और उधर गुरु और सांब आपस में बातचीत कर रहे होते हैं और शुरू शुक्राचार्य कहते हैं कि अब तो कृष्ण फंस गया है क्योंकि इसका अब कुछ नहीं हो सकता। सांब कहता है कि मुझे तो उन्हें देखकर बहुत ही ज़्यादा भय आता है क्योंकि वासुकी बहुत ही ज़्यादा विशाल है। तो गुरु शुक्राचार्य वासुकी की खूबियाँ बताते हुए कहते हैं क्योंकि उनका एक बार का विष ही समस्त ब्रह्मांड को नष्ट करने के लिए समर्थ है और अब श्री कृष्ण का इससे सामना होगा और उनका बचना इससे नामुमकिन है। यही हो जाएगा आज रात के एपिसोड का एंड, जिसके बाद कल क्या होगा उसके लिए आप देखिए हमारी नेक्स्ट रिपोर्ट।